सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की धज्जियाँ, मास्टर प्लान और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की धज्जियाँ उड़ाकर की तय था कि कोई भी शराब की दुकान दिल्ली सरकार ने किसी मंदिर, मस्जिद इसके आसपास नहीं, उन्होंने क्या कि मंदिर के आसपास खोल दी, मस्जिदों के आसपास खोल दी, गुरुद्वारा के आसपास खोल दी, स्कूलों के आसपास खोल दी। तो ये जो चोरियां इनकी जो हुई, जो हजारों करोड़ का जो घोटाला हुआ, ये घोटाला देखिए आज ईडी के पास सारे, ईडी हर किसी को क्यों नहीं पकड़ रहा?
हाँ, सबूत है, बिल्कुल।
तो अपने आज भी इनमें देखिए कहते हैं ना, रस्सी तो जल गई लेकिन बल नहीं गया sanjay singh में। तो अब देखिए जिस तरह sanjay singh में है, उसके जो लोग थे जिनके माध्यम से पैसे की दलाली करता था, उनके भी नाम आ रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। शराब घोटाले को अब देश की जनता जान चुकी है कि शराब घोटाला तो हुआ था और शत प्रतिशत हुआ था, इसी वजह से दिल्ली में aam aadmi party की मुश्किलें बढ़ी। एक तरफ मुश्किलें बढ़ी, ईडी के समन में केजरीवाल जी aam aadmi party के संयोजक नहीं जाते हैं और कहते हैं समन गलत आदेश से जारी किया गया था। मध्य प्रदेश में चुनावी रैली करते हैं और कहते हैं कट्टर ईमानदार है हमारी पार्टी अभी भी। अब मैं आपको एक कड़ी जोड़कर बताऊंगी, sanjay singh एक बार फिर से बयान देकर फंस चुके हैं। कोर्ट ने मना किया था कि आप बयान नहीं दे सकते, उसके बावजूद sanjay singh ने एक बड़ी बात आज कही है। कह रहे हैं arvind kejriwal के खिलाफ बड़ी घटना होने वाली है और ये तक कह दिया कि मैं अपने माता-पिता के पैसों से सांसदी लड़ता हूं। इसका मतलब इशारा समझिए दर्शकों, ये है कि हम कट्टर ईमानदार है भैया। अब मौजूद है हमारे साथ BJP नेता विनोद बछेटी जी। सर, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करना चाहूंगी और आपसे मेरा पहला सवाल होगा, आप sanjay singh के बयान को किस तरीके से देख रहे हैं? आपने भी aam aadmi party के शराब घोटालों को पढ़ा है, देखा है, जाना है, महसूस किया है, तो अब ये जो ताजा बयान खुलकर सामने आए हैं, क्या लग रहा है सर, ये अपने आप को ईमानदार घोषित कर पाएंगे कि इनका इकलौता बचा मुखिया भी जेल में जाएगा?
देखिए sanjay singh का जो बयान है, मैंने बहुत पहले एक फिल्म देखी थी, चोर मचाए शोर, है ना, जिस तरह से अपनी सफाई में बात करना, तो ये केवल इनकी चोरियां पकड़ा गई है। देश की जनता को ये ऐसे बड़बोल कर करके ये गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन देश की जनता, aam aadmi party, चाहे दिल्ली में इनकी सरकार हो चाहे पंजाब में इनकी सरकार हो, इनकी चोरियों को अब पब्लिक समझ गई है। और जिस तरह से इनका जनाधार गिर रहा है, सारे नेता इनके जेल में जा रहे हैं, इनका मुखिया जेल में जाने की तैयारी है। तो केवल कैसा कि जब कहते हैं ना, जब लास्ट में जो आदमी जब दीपक होता है ना, जब वो बुझने वाला होता है तो उसकी लौ में बड़ी चमक होती है। तो ये वो लौ की चमक है और इनकी बौखलाहट है, और वो बौखलाहट के कारण sanjay singh इस तरह से बोल रहा है।
इस तरह से बोल। सर, क्या लगता है, एक तरफ आपने देखा दो सौ चौंसठ गवाह इनके खिलाफ है, यहां तक कि कोर्ट ने कह दिया कि मनी ट्रेल तीन सौ अड़सठ करोड़ का वो अस्थायी रूप से साबित होता है और अब हम देंगे ईडी को समय, आठ महीने का ट्रायल दिया गया है और आज ही आपने देखा होगा सिसोदिया जी को चार घंटे की छह घंटे की जमानत मिली है। तो क्या आपको लगता है सर कि चुनाव के मद्देनजर जनता समझ चुकी है केजरीवाल की अब बत्ती बुझने वाली है? लेकिन फिर भी देखिए केजरीवाल को अगर आप देखेंगे तो पीछे नहीं हट रहे हैं, लगातार ईमानदार ही बता रहे हैं, तो उनके इन ईमानदारी के सर्टिफिकेट्स पर आपका क्या बयान होगा?
देखिए 2000 आपको याद होगा 2011-12 में जिस तरह से रामलीला मैदान में अन्ना हजारे जी को इन्होंने विश्वास में लेकर के ये जो चौकड़ी थी, ये जो ये चौकड़ी थी ना, ये Manish Sisodia, arvindkejriwal, sanjay singh और ये सब चौकड़ी ने उनको, जो जिन अन्ना हजारे जी ने पूरा जीवन इस इस देश को मतलब अलग-अलग विषयों पर इन्होंने काम किया, उनको इन्होंने छला।
बिल्कुल बिल्कुल, और पहचान दिलाई।
देश के पूर्व कानून मंत्री शांति भूषण जी, जिन्होंने आज़ादी की लड़ाई लड़ाई, इमरजेंसी की लड़ाई लड़ाई लड़ी, इंडिया अगेंस्ट आंदोलन जो खड़ा हुआ उनके घर पे उनके माध्यम से हुआ, इन्होंने उनको छला। और देखिए ये पूरे देश में ईमानदारी का बिल्कुल ये देश को बदलने की बात करने आए थे।
हाँ।
और देखिए चोरियां देखिए क्या किस चीज़ में इनकी चोरी हुई, जिससे क्या कि हर व्यक्ति हर परिवार बचना चाहता है शराब।
हाँ, शराब से जी,
देखिए कोई भी नहीं चाहता कि मेरे घर में या मेरे परिवार में मेरे बच्चे में किसी भी इसकी लत पड़े।
बिल्कुल।
ये लोग कितनी ईमानदारी की बात करते, ये महात्मा गांधी की तुलना करने लगे थे, भगत सिंह की तुलना करने लगे थे अपने आप से। जब ये जेल जा रहे थे, Manish Sisodia आपको याद होगा तो भगत सिंह से थी, है ना।
भगत सिंह से जी जी
तो ये महाराणा प्रताप की औलाद है, इस तरह से इनको शर्म नहीं आती इन लोगों को, इतने महान महान पुरुषों का नाम लेकर के शराब की दलाली करते हैं ये लोग।
जी,
शराब के इन्होंने सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की धज्जियां, मास्टर प्लान और सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की धज्जियां उड़ाकर की तय था कि कोई भी शराब की दुकान दिल्ली सरकार ने किसी मंदिर मस्जिद इसके आसपास नहीं, इन्होंने क्या कि मंदिर के आसपास खोल दी, मस्जिदों के आसपास खोल दी, गुरुद्वारा के आसपास खोल दी, स्कूलों के आसपास खोल दी।
हाँ।
तो ये जो चोरियां इनकी जो हुई, जो हजारों करोड़ का जो घोटाला हुआ, ये घोटाला देखिए आज ईडी के पास सारे, ईडी हर किसी को क्यों नहीं पकड़ रहा?
हाँ, सबूत है, बिल्कुल।
तो अपने आज भी इनमें देखिए कहते हैं ना, रस्सी तो जल गई लेकिन बल नहीं गया sanjay singh में। तो अब देखिए जिस तरह sanjay singh में है, उसके जो लोग थे जिनके माध्यम से पैसे की दलाली करता था, उनके भी नाम आ रहे हैं। और इन्हीं के जो ये शराब घोटाला, तो मुझे लगता है कि देखो दिल्ली को, दिल्ली की राजधानी है, जिस तरह गली गली में शराब की दुकानें खुल गई।
बिल्कुल,
आपको याद होगा ये लोग शराब कंपनियों पे इतने मेहरबान थे ये कि 2021-22 का जब जो लाइसेंस मिलता था शराब की दुकानों का, जो लाइसेंस फीस होती थी 144 करोड़ के करीब, इन्होंने माफ़ कर दिया, है ना।
हाँ,
दूसरा, जो शराब की इन कंपनियों को जो हम पहले ढाई परसेंट जो उनको, उनको जो उनका जो प्रॉफिट होता था, कमीशन होता था, ढाई परसेंट से उनको बारह परसेंट कर दिया। आप समझ रहे हैं? तो उन पे इतना मेहरबान क्यों? तीसरा, दिल्ली में 21 दिन ड्राई डे होता था, 21 दिन ड्राई डे होता था, वो ड्राई डे हटा करके 3 दिन कर दिया।
हाँ,
जहां रात को 11 बजे के बाद किसी भी होटल, रेस्टोरेंट में, क्लब में कहीं भी शराब नहीं परोसी जाती थी, सरकार, दिल्ली सरकार का रूल था, उस रूल को इन्होंने दिल्ली विधानसभा में एक बिल ला करके उसको रात को 11 बजे कर दिया। महिलाओं के लिए पिंक ठेके खोले गए, 30% डिस्काउंट किया गया। तो ये जो इन्होंने केवल और केवल एक मोटी रकम इन, इन शराब कंपनियों से फायदे के लिए, के लिए इन्होंने जो ये जो ये दिल्ली में ये जो शराब का ये जो जंजाल बुना, जिससे दिल्ली बदनाम होने लगी।
बिल्कुल,
दिल्ली में रोज एक्सीडेंट से लेके छीना झपटी की घटना से लेके हत्या की घटना से लेके, क्योंकि हुआ ना गली गली में एक बोतल के साथ एक बोतल फ्री, तो ये जो आज हो रहा है ना, ये उन गरीब घरों को जो इन्होंने तबाह किया, कितने युवाओं की इस टाइम रोड एक्सीडेंट में मृत्यु होगी, तो उनके माँ बाप की बददुआओं का ये नतीजा है कि आज sanjay singh की जो जिस तरह से बौखलाहट है, arvind kejriwal की बौखलाहट है एक, ठीक है, तो ये तो तय है कि घोटाला देखिए अब तक के जो देश की आज़ादी के बाद शराब घोटाला जो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा घोटाला करके है तो aam aadmi party, arvindkejriwal, इनके लोगों का है।
बिल्कुल ठीक है। सर ये बताइए कि आज जैसे अब sanjay singh बयान दे रहे हैं कि बड़ी घटना होने वाली है, और आपने, आपको याद होगा arvind kejriwal अभी मध्य प्रदेश गए थे तो वहां उन्होंने कहा था कि केजरीवाल को आप फांसी में लटका देंगे, केजरीवाल मर जाएगा, लेकिन ये हजारों करोड़ों केजरीवाल का क्या होगा, केजरीवाल की सोच हमेशा जिंदा रहेगी। सर कैसी सोच केजरीवाल की, इनके कर्म कैसे, और क्या आपको लगता है कि केजरीवाल से आम जनता उदाहरण लेकर आगे बढ़ेगी कभी? ये आपको लगता है कभी भविष्य में होने वाला है?
नहीं नहीं, देखिए मैंने कहा ना ये लोग हमेशा सिंपैथी वोट लेने में माहिर हैं, मतलब लोगों को गुमराह करने में कि बहुत बड़ा, अरे देखिए आज देखिए जो ईडी एक सरकार का एक विभाग है, है ना, वो अपनी कार्रवाई कर रहा है, वो क्या करेगा भाई, कोई राजनीतिक द्वेष से किसी से आपको है नहीं, ये तो आपकी चोरियां पकड़ गई, आपने जो दिल्ली में जो शराब घोटाला किया उसके एवज में आपकी जांच चल रही है, उस एवज में जो ईडी जो है वो अपनी जांच करेगा, आप भाई arvind kejriwal दोषी पाया जाएगा तो जेल जाएगा, नहीं पाया जाएगा छूट जाएगा।
हाँ। बिल्कुल।
लेकिन आप पहले ही स्टेटमेंट दे रहे हो जी बड़ा होने वाला है, बड़ा होने वाला है, आप सनसनी फैलाने वाले लोग हैं, ये सनसनी फैलाने वाले लोग हैं, लेकिन इन सनसनियों से इनके बचने वाले नहीं हैं। चोरियां पकड़ी गई हैं, arvind kejriwal मुख्यमंत्री है दिल्ली का सबसे बड़ा, अगर arvind kejriwal जी में नैतिकता भी होती, थोड़ी सी भी नैतिकता होती उनमें, तो उनको इस्तीफा दे देना चाहिए था। लेकिन क्या है कि वो बेशरम हैं, झूठे हैं। कितने जो इस पार्टी में जो वरिष्ठ लोग थे, जब ये aam aadmi party की स्थापना हुई थी, उनको एक एक करके, एक एक करके इस व्यक्ति ने उनको बाहर कर दिया, क्योंकि मनमानी करनी थी, चोरी करनी थी, डकैती करनी थी। तो आज उसका ये नतीजा है कि इनकी बौखलाहट है, इनको लगता है कि इस तरह के बयान देने से लोगों का इनके, इनके पार्टी के प्रति एक सिंपैथी बढ़ेगी। लेकिन दिल्ली देश की जनता इनके जिस तरह से उनको लगता है कि हम जो सोच रहे थे इनके बारे में, ये तो महाभ्रष्ट लोग निकले।
हम्म, महाभ्रष्ट लोग। सर ये भी बताइए कि क्या आपको लगता है कि सेम दिल्ली की तरह ये पंजाब को भी बना रहे हैं? पंजाब से देखिए अब लाखों इल्जाम aap party पर लगना शुरू हो चुका है, अकाली दल हमलावर, पंजाब के पैसे से आरटीआई का ये जवाब नहीं दे पा रहे हैं, नवजोत सिंह सिद्धू हमलावर हैं, इसके साथ आपने देखा होगा पॉल्यूशन के मामले में घिरे। तो क्या सर लगता है कि उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है हर मामले में? अब देश की जनता आक्रोशित है और सुप्रीम कोर्ट से फटकार भी लगी, तो ठीक केजरीवाल की चाल पर चलकर भगवंत मान भी फंसेंगे, क्या आपको लगता है?
देखिए पंजाब में देखो जिस तरह पंजाब में तो ये फेल है, याद होगा दिल्ली में जो पॉल्यूशन का मामला जो इतना इतना मामला बड़ा चिंता का विषय बना है, दिल्ली में लोगों का रहना मुश्किल हो रहा है। दिल्ली में हर तीसरा आदमी, एक टाइम याद होगा 2011-12 में arvind kejriwal मफलर लेके खांसता खांसता था, उसकी खांसी तो खत्म हो गई, लेकिन दिल्ली की हर जनता, ढाई करोड़ लोग आज मतलब इसकी पोल्यूशन के कारण उनको नुकसान हो रहा है। छोटे बच्चे देखिए, जितना पॉल्यूशन इतना नुकसानदायक है कि करीबन पंद्रह सिगरेट, जो सिगरेट के जो नुकसान है बॉडी में, वो इक्वल इस पॉल्यूशन के कारण है। ये बात arvind kejriwal नहीं समझ पा रहे हैं। इनके पास इनके मंत्री जितने भी इनके मंत्री हो गए, इनके प्रवक्ता हो गया, उनका केवल है जी कि हमारे पास हम लोग कर रहे हैं, यूपी हो गया, हरियाणा हो गया, ब्लेम हो गया। याद होगा कि जब पंजाब में इनकी सरकार नहीं थी तो कैप्टन अमरिंदर सिंह का नाम लेते थे। आज भी पंजाब में पराली जलाई जाती है लेकिन वहीं फेल है। उसी तरह शराब का मामला हो गया, वहाँ पे किसानों, वहाँ किसानों के आंदोलन आज पंजाब में चला। तो पंजाब में भी वहाँ की पंजाब की जनता आज इनके हर काम से नाकाम है। पंजाब में ये लोग फेल हो गए हैं, है ना। और अभी देखिए लोकसभा चुनाव जब आएगा तो ये दिल्ली से लेके पंजाब में भी ये बिल्कुल उनका सोपड़ा साफ हो जाएगा।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है सर, आपका बहुत धन्यवाद चैनल से जुड़कर इतनी तमाम जानकारी दर्शक को देने के लिए। दर्शक आप भी बने रहिए, हम बताएंगे एक एक अपडेट की आखिर शराब घोटाले में जांच की आज arvind kejriwal तक पहुंचती है या नहीं, और दोबारा से जब ED summons जारी करेगी देखते हैं क्या बहाना करेंगे aam aadmi party के मुखिया arvind kejriwal। बने रहिए।